ना हारना ज़रूरी है, ना जीतना ज़रूरी है। अरे ये जीवन का खेल है, इसे खेलना ज़रूरी है। नमस्कार दोस्तों, Readers Books Hub में आपका फिर से स्वागत है। और आज की चर्चा रॉबर्ट टी कियोसाकी की लिखी book Rich Dad Poor Dad पे है। रॉबर्ट टी कियोसाकी कहते हैं कि पैसे कमाना भी एक खेल है। अगर आप इसे एक खेल की तरह एंजॉय करेंगे तो आप और ज़्यादा rich होते जाएंगे। हर हफ्ते वो निवेश करते हैं और कभी हारते हैं और कभी जीतते हैं। जब जीतते हैं तो उस निवेश को अगले हफ्ते के लिए सेव कर लेते हैं और जब हारते हैं तो खुद से जीतने वाले के आंख में आंख डालकर कहते हैं कि ठीक है, अगले सैटरडे फिर मिलते हैं। रॉबर्ट टी कियोसाकी के इस बात से ये समझ में आता है कि पैसा कमाना भी एक खेल जैसा ही है। अगर आप उसे एंजॉय करते हैं, उसके पीछे नहीं भागते, तो आप धीरे-धीरे इसी पर ग्रो करेंगे और जल्दी अमीर बन जाएंगे। इंसान गलतियां करता है और उन गलतियों से सीखता है। अमीर बनना कुछ वैसा ही है, कभी आप गलती करते हैं और हार जाते हैं, कभी आप उस गलती को सुधारते हैं और जीत जाते हैं। बस ये बचपन से जवानी तक जब हम स्कूल में पढ़ते हैं या हमारे आसपास भी बच्चों को गलतियां करना अलाउड नहीं होता। उन्हें तो कहा ज़रूर जाता है कि आप गलती कर सकते हैं, पर जैसे ही बच्चा गलती करता है उसे टोक दिया जाता है, उसे रोक दिया जाता है, उसे डांटा जाता है और धीरे-धीरे हमारे मन में ये धारणा बन जाती है कि गलती करना इज़ not allowed. पर अगर देखा जाए, हम इंसान गलती करके ही सीखते हैं। हमने आज तक जो कुछ भी अचीव किया है अपनी गलतियों से अचीव किया है। इसी बात को आगे बढ़ाते हुए रॉबर्ट टी कियोसाकी कहते हैं कि इन्वेस्टर दो तरह के होते हैं। पहले वो जो नॉर्मल इन्वेस्टर होते हैं, जो एक पैकेज में इन्वेस्ट करते हैं, रिटेल आउटलेट में फ़ोन करते हैं, जैसे एक रियल एस्टेट कंपनी या स्टॉक ब्रोकर या फाइनेंशियल प्लानर को, और फिर कुछ छोटा-छोटा खरीद लेते हैं। ये एक म्यूचुअल फंड या स्टॉक बॉन्ड हो सकता है। ये एक इन्वेस्ट का अच्छा और साफ सुथरा तरीका है और आसान भी है। ये उसी तरीके की खरीदारी हो गई जैसे कि कस्टमर कंप्यूटर स्टोर में जाकर टेबल पर रखे कंप्यूटर को खरीद ले। वहीं दूसरी तरीके के इन्वेस्टर्स होते हैं, वो अपने इन्वेस्टमेंट को बनाते हैं, वो किसी दूसरे से नहीं खरीदते, वो अपना इन्वेस्टमेंट खुद बनाते हैं। इस तरह के इन्वेस्टर आमतौर पर अपने सौदों को असेंबल करते हैं। जिस तरह कंप्यूटर इंजीनियर कंप्यूटर के पुर्जे को असेंबल करते हैं, वो अलग-अलग जगह से सस्ते पार्ट्स लाते हैं और उन पार्ट्स से एक पूरा कंप्यूटर असेंबल करते हैं, जो कि उन्हें बहुत सस्ता पड़ता है, फिर उसे महंगे दामों में बेच देते हैं। ठीक उसी तरह से जो दूसरा निवेशक है वो आर्थिक अवसरों के पुर्जे को अच्छी तरह से एब्जॉर्ब करता है। ठीक उसी तरह से जो दूसरा इन्वेस्टर है वो समय को पहचानता है और मौके की नज़ाकत को देखते हुए, अपने कमर्शियल फ़ायदे को देखते हुए चीज़ों को इस्तेमाल करता है। और जो दूसरे किस्म का इन्वेस्टर है, सच में वही प्रोफेशनल इन्वेस्टर होता है। अमीर बनने की राह में, rich बनने की राह में ये जानना बहुत ज़रूरी है कि किस समय पर क्या एक्शन लिया जाए जिससे आपकी किस्मत बदल जाए पर आपको नुकसान ना हो। अगर आप दूसरे किस्म के इन्वेस्टर बनना चाहते हैं तो आपको खास तौर से इन तीन क्वालिटीज़ अपने अंदर इम्प्रूव करना होगा, क्योंकि फाइनेंशियल इंटेलिजेंस के अलावा इन क्वालिटीज़ की भी ज़रूरत होती है। पहला, किस तरह से ऐसे मौके को खोजें जो दूसरों को दिखाई नहीं देता है। दूसरे लोग उस मौके को अपनी आंखों से नहीं देख पाते, पर आप अपने दिमाग से, अपने एक्सपीरियंस से उन मौकों को देख सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए रॉबर्ट टी कियोसाकी के एक दोस्त ने एक पुराना घर खरीदा जो देखने में बुरा था। हर एक को हैरत थी कि उसने इसे खरीद क्यों लिया, पर दूसरे जो नहीं देख पाए थे वो उनके दोस्त ने देख लिया था, और वो था घर के साथ ज़मीन के चार टुकड़े। घर खरीदने के बाद उसे तोड़ा और उन पांचों प्लॉट्स को मिलाकर बिल्डर को बेच दिया। इस सारे डील में उसे जो उसने पैसा लगाया था वो तो मिला ही, उसके ऊपर से उसे तीन गुना रकम और मिली। उसने सिर्फ दो महीने के काम में लाखों रुपए कमा लिए, जो कि उनके लिए ज़्यादा नहीं थी। पर फिर भी देखा जाए कि उन दो महीनों की मेहनत में अगर वो जॉब में होता तो कितना कमाता वर्सेस उसने इस डील से जो कमाया। दूसरा पॉइंट, पैसा किस तरह से इकट्ठा किया जाए। औसत आदमी बैंक जाता है, पर इस दूसरे किस्म के इन्वेस्टर्स को ये पता होना चाहिए कि पैसा किस तरह जुटाया जाए और बिना बैंक जाए, बिना लोन लिए पैसा इकट्ठा किया जाए। रॉबर्ट टी कियोसाकी कहते हैं कि उन्होंने भी ये सीखा कि बिना बैंक की मदद लिए घर कैसे खरीदे जा सकते हैं। घर खरीदना बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, पर पैसा इकट्ठा करना बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत ही रेयर आर्ट है। अक्सर लोगों को ये कहते हुए सुनते हैं कि बैंक मुझे लोन नहीं दे रहा है या इसे खरीदने के लिए मेरे पास पैसे नहीं हैं। अगर आप दूसरे किस्म के इन्वेस्टर बनना चाहते हैं तो आपको ये सीखने की ज़रूरत है कि क्योंकि ज़्यादातर लोग सिर्फ इसलिए सौदे नहीं कर पाते क्योंकि उनके पास पैसा ही नहीं होता है। तो अगर आप इस प्रॉब्लम को पार कर सकते हैं तो आप एक सच्चे इन्वेस्टर हो सकते हैं। तीसरा पॉइंट, किस तरह से स्मार्ट लोगों को इकट्ठा किया जाए। ऐसे लोग बहुत समझदार होते हैं जो या तो अपने से समझदार लोगों के साथ काम करते हैं या फिर अपने साथ काम पर रख लेते हैं। जब आपको सलाह की ज़रूरत होगी ना, तो यही समझदार लोग आपकी सलाहकार की काम करेंगे। तो सीखने के लिए बहुत कुछ है, पर हाँ, अगर आपने मन लगाकर सीखा तो आपको फ़ायदे भी बहुत मिलेंगे। पर हाँ, अगर आपके अंदर इतनी इच्छा नहीं है, आप इतना टाइम नहीं दे सकते हैं, आप उतने अमीर नहीं बनना चाहते हैं, तो फिर आपको पहले किस्म का ही इन्वेस्टर बने रहना चाहिए। आप तो जानते हैं यही आपकी सबसे बड़ी पूंजी है। आप जो नहीं जानते हैं वही आपका सबसे बड़ा जोखिम है। जोखिम तो हमेशा रहता है, इसलिए इसमें बचने के बजाय इसे मैनेज करना सीखें, तभी आप तरक्की कर पाएंगे और अमीर बन पाएंगे।